नमस्कार दोस्तों मैं हूं डॉक्टरामित महिश्वरी इंटरनाशनल बिजनस ट्रेनर, कॉर्परेट ट्रेनर एंड सी यू मैटास ओवर्सीज लिमिटेड फ्रेंट्स आज इस विश्यपर हम बात करने वाले हैं वो है हाउ टू इन्वेस्ट इन शेर मार्केट शेर बाजार के रूप में काम कर सकते हैं क्योंकि बात कहीं जाती है कि नीम हकीम खत्राए जान मतलब किसी भी चीज़ की आदिये दूरी जानकारी आपके लिए बहुत खतरनाक हो सकती है बहुत सारे लोग बिगनर लेवल के बाद जब इंटरिमेडियेट लेवल पर आते हैं तभी शेर अपने बिजनस को एक्सपेंड डरना चाती है बिजनस को एक्सपेंशन के और ले जाना चाती है तो वो कंपनी मार्कीट से कापिटल रेज करती है मतलब मार्कीट से पैसा जोटाती है यह एक तरह से लोन लेती है तो कंपनी जब कापिटल रेज करती है तो उसके दो अलग लोगों को ओफर करती है husband उसके बदले टी और उस पैसे से company का expansion करती है 손 테 clase को आगे बढ़ाने के लिए काम करती है अगर आपने company को shipped ती करजा दिया है तो आपको उस पर मिलने माला Champions समuelिब चूर्प में और लेकिन अगर आपने company की लिए तो आपको dividend मिलेगा ठीक dividend के अलावा आपकी company को जो growth होगी उससे आपके share की value भी बढ़ेगी ठीक है ये बात हमें समझना बहुत जूरी है अब एक company capital raise करने के लिए क्या करती है सबसे पहले company जब capital raise करना चाहती है तो उसको IPO लेकर आना था उसको बोलते initial public offering मतलब वो company अपने share बाजार में बेचने के तयार है और बहुत सारे निवेशक, बहुत सारे investor, बहुत सारे shareholder उन shares को खरीदेंगे और company उससे capital raise करेगी और raise करने के बाद अपनी company में invest करेगी अगर share की value बढ़ेगी तो आपको profit होगा घटेगी तो आपको loss होगा एक company जब initial level पर अपने share लेके आती है तो वो share direct stock exchange में नहीं जाते, सबसे पहले वो offer किये जाते हैं public को, investors को, institutions को और जितनी भी share एक बार में big जाते हैं IPO के थुरू, वो सारे के सारे share जाते हैं trade होने के लिए exchange में, मतलब एक बात समझे है कि जब exchange में जो share है ना एक तरह से second in cheese होती है, clear, यहाँ पर मैं आपको एक बात clear करना च इस्तिमाल करूँगा, वो बहुत ज़्यादा technical language नहीं होगी, बिल्कुल simple layman language होगी, मतलब एक साधरन व्यक्ति भी उस चीज को समझ पाए, fine, अब जो exchange हैं जहाँ पर हमारी share trade होते हैं, वो दो तरह के हैं NSC and BSE, NSC मतलब National Stock Exchange, BSE मतलब Bombay Stock Exchange, जहाँ पर वो सारे share trade होते हैं तो सबसे पहले बात करते हैं NSC, NSC मतलब National Stock Exchange और National Stock Exchange में हजारों companies के share list होते हैं, उन हजारों companies में से topmost 50 companies हैं, best 50 companies हैं जिनकी market capitalization सबसे ज़्यादा है, उनके group को बोलते हैं Nifty, Nifty मतलब National 50, National Stock Exchange की topmost 50 companies के group को हम Nifty बोलते हैं, is that clear? अब समझते BSE, BSE मतलब Bombay Stock Exchange, Bombay Stock Exchange में भी बहुत सारी companies list होती हैं, लगबग 3,000 से अधा company हैं यहाँ पर listed हैं, उन 3000 companies में से best 30 companies के group को हम कहते हैं Sensex, मतलब sensitive index, यह बात में आपको क्यों बता रहा हूं क्योंकि कई बार आप यह सुनेंगे, Nifty बढ़ गया है, Sensex घट गया है, Sensex बढ़ गया है, तो market कैसे decide होती है, market तेजी पा रहा है, market down है, market up है, market rookie हुई है, यह सारे जो points यहाँ पर use होने वाले हैं, जो terms यहाँ पर use होने वाली हैं, उनके बारे में मैं आपको explain कर रहा हूं, तो समझ गया है, BSE, BSE मतलब Bombay Stock Exchange, और Bombay Stock Exchange में जो term use होती है, वो होती और जब हम बात करते हैं, Sensex, तो Sensex की बात हम करते है, BSE में, मतलब Bombay Stock Exchange में, top 30 companies की value क्या होगी, इसके बारे में आपको समझना बहुत जरूरी था, अब हम बात करते हैं, company की capital value है, वो कैसे calculate करते हैं, और यह बिल्कुल सिधा formula है, उस company के number of share कितने है, और उस share का market price कितना ह करते हैं, मतलब for example, मानली जी एक company के 1,00,000 share है, और हर share का price 100 रुपे है, तो उस company की value कितने होगी, 1 crore rupees, मतलब 1,00,000 share into number of price per share in market, that is 100 रुपी, equal to 1 crore rupees, यह तरीका है, किसी भी company की capital को, किसी भी company की market valuation को calculate करने का, Warren Buffet कहते हैं कि losing money in share market is near to impossible, share bazar में पैसा डूप जाए, यह एक तरह से बिलकुल impossible बात है, लेकिन सबसे बड़ा risk क्या है, the biggest risk is not having the required skill, आपके पास required skills नहीं है, यह सबसे बड़ा risk है, तो यहाँ पर एक एक चीज़ को समझना है, implement करना है, तभी आप share market में Warren Buffet की definition को prove कर यहाँ पर सबसे पहली जो requirement है, वो है आपके पास एक bank account होना चाहिए, और bank account जो है, वो आपका trading account से link होना चाहिए, अब यह Trump बहुत ध्यान से समझेगा, आपका bank account आपके trading account से link है, और आपके trading account में ही आपका DMET है, कहीवर कहते हैं, DMET account खोल रहे हैं, तो DMET account खोल रहे हैं लेकिन DMET account में trading account है, अब क्या होगा, जब भी आप कोई share खरीदेंगे, तो वो share, जब आप ऐजे investor कोई share खरीदेंगे, तो वो share खरीदने के लिए, आप अपने account से पैसा transfer करेंगे trading account में, और trading account से आप share buy या sell कर सकते हैं, जैसे आपने मान लीजिए, Reliance Company के 100 share खरीदे, तो आपने सबसे पहले पैसा अपने bank account से trading account में transfer किया, और उस trading account से आपने trade किया, आपने handed share buy किये, जब वो handed share buy कर लेंगे, transaction आपके पास आजाएगी, तो वो handed share आपके account में, आपके DMET account में show करेंगे, फाइन, यहां चार्ट आप ध्यान से देखिए, कि आपका bank account, bank के साथ link है जो खरीदने बेचने वाला व्यक्ति है, उसको हम कहते हैं, trader, मतलब अगर आप share खरीदेंगे या बेचेंगे, तो आप trader कहलाएंगे, आपके account से ही trade होगा, जो कि exchange के साथ जुड़ा हुआ होगा, यह बहुत important बात है, कई बार क्या होता है, कि आपने एक ही bank में, मान रिज trading से आपका demat, fine, trading में हुआ, जिसमें आप trade करेंगे, जिसमें सबसे उपर टरम आप देख रहे हैं, उसमें लिखा हुआ है, trader मतलब आप, कई बार trader आप खुद नहीं होते, बहुत सारे लोग खुद share trading करते, वो अपने agent के थुरू काम करते हैं, जो या share broker के थुरू काम कर दे और बेचे जाएंगे, जो भी share आप खरी देंगे, वो आपके demat account में आएंगे, और जो भी share आप बेचेंगे, वो demat account से निकल जाएंगे, is that clear? तो as a trader जो आपका account है, आपका saving account उसी के साथ आपका trading account और demat account link है, जो stock exchange में deal करता है, कई बार आप एक ही bank से करते हैं, त trading account ICC का, तो HDFC से ICC में transfer करते हैं, तो वहाँ पर delay हो जाता है, मतलब payment का delay रहता है, इसलिए कोशिश करें कि जिस bank में आपका account है, उसी bank में आपका demat or trading account होना चाहिए, अब बात करते हैं कि आपके demat account में क्या क्या चीज़े रख सकते हैं, या आप अपने trading account से क्या क्या च securities खरीच सकते हैं, ये सारी के सारी चीज़े कहां save होती हैं, आपके demat account में, is that clear? तो एक term बहुत अच्छे से पता होनी चाहिए, क्योंकि बहुत सर लोगों को ये पता ही नहीं होता, कि trading account क्या है, demat account क्या है, तो पता नहीं चल पाता उनको, तो एक एक term आपकी जब clear होगी तब ही आप expertise level तक पहुचेंगे, when to buy, when to sell, और when to hold को समझने के लिए एक बहुत बड़ा question है, how the stock market really works, वास्तिविकता में stock market काम कैसे करती है, देखें मैंने आपको बताया है कि जब company IPO लेका राती है, तो वो share आपस में trade होता है, एक दूसरे लोग खरीते हैं, और उसके ब यहाँ पर यह depend करता है कि आपके share के demand और supply कितनी है, अब यह demand and supply कैसे decide होती है, जब आप share खरीदना चाहते हैं, तो आप समझ दिए share के demand कर रहे हैं, उधारन के रूप में लेते हैं, मैंने भी आपको बताया था, यह company के एक लाक share है, और सो रुपे का एक share है, capitalization जो है, व और वो 10,000 share list होगए, कहाँ पर exchange में बिकने के लिए, अब जो share exchange में बिकने के लिए हैं, तो बहुत सारे लोग उसको बेचेंगे और बहुत सारे लोग खरीदेंगे, जब उस share की demand जादा होगी, और share कम available होगे, मतलब बेचने वाले कम हैं, और खरीदने वाले लोग जाद जादा, तो इस case में उस share का price घटना शुरू हो जाएगा, अब यह बात समझना बहुत जरूरी है कि share के demand and supply decide कौन करता है, आपको लगता है आपने share खरीदे तो आप demand and supply को decide कर रहे हैं, या बेचने तो demand and supply आप decide कर रहे हैं, वारन वफे ने यहाँ पर एक बात कही थी, 95% of mass is donating to 5% of class, अब यह किस तरह से decide होता है, the financial market is consist of buying and selling among and between two groups, मतलब share market जो है, वो दो तरह के groups के बीच में divide है, जहाँ पर buying and selling होती है, और यह दो group कौन कौन से हैं, एक है retail trader और investor, retail trader मतलब जैसे आपने share खरीदे, मैंने share खरीदे, बहुत सारे individual लोग हैं, वो share खरीते हैं, तो वो retail traders हो गए, और investor जो company, जो एक तरह से पूरी की पूरे उस company के share को खरीदने के ताकत रखते हैं, वो होते हैं investors, अब यह investors कौन कौन से होते हैं, 95% masses जो पैसा donate करता है, वो 5% class को करता है, यह Warren Buffet ने कहा, क्यों कहा, यह बात समझते हैं, अभी जो 5% class है, इसमें कौन कौन स में क्या होने वाल है, कैसे demand या supply को बढ़ा या घटा सकते हैं, कैसे price, share के price को बढ़ा सकते हैं, कैसे share के price को घटा सकते हैं, तो institutions कौन कौन से हैं, वो है bank, मतलब banks जो हैं, जो companies के shares खरीते हैं, वो decide करते हैं, वो यह तरह से game changer होते हैं, वो decide कर सकते हैं कि कि किसका share बढ़ स सारी companies share market में निवेश कर देती हैं तो मतलब mutual fund की जो companies हैं वो भी decide करती है कि market किस तरीके से होने वाली है insurance companies आप जो भी insurance लेते हैं वो insurance companies भी अपना पैसा share market में invest करती है वो एक तरह के institutions होती है financial institutions मतलब बहुत सारी ऐसी companies जिनका काम ही finance के ओपर करना है वो भी share market में invest करती है domestic institutions and investors यह भी share market में invest करती है और foreign institutional investor मतलब विदेश जो पैसा है जो foreign investment है हमारे share बाजार में वो भी market को drive करती है मतलब हम जो masses है वो 95% है लेकिन 5% जो class है वो market को decide करती है कि market कैसे होने वाली है fine अब अगर हमें share में trade करना है buy करना है sale करना है hold करना है तो कभी में न्यूज को follow नहीं करना यह नहीं हमने CNBC अवाज लगाया जी बिजनस लगाया NDTV profit लगाया वहां हम देख रहे हैं किसका share बढ़ रहा है किसका घट रहा है French share market ऐसे drive नहीं होती है Warren Buffet के rule को हमें follow करना है और हर अच्छे investor के rule को हमें follow करना है वो कभी भी trend या news को देखकर share market में invest करने के लिए तयार नहीं होते हैं तो ध्यान रखेगा यह पूरी series मैं आप लोगों के लिए लेके आया हूँ जिसमें share market के बारे में सब कुछ आपको बताने वाला हूँ कि share market कैसे काम करती है कौन सा share खरीदना है कैसे खरीदना है companies के fundamental कैसे चेक करने है analysis कैसे चेक करने है company की inside report क्या है balance sheet को कैसे study करना है सब कुछ हम लोग यह समझने वाले हैं अगर आपको लगता है कि यह video आपके लिए बहुत valuable होने वाला है तो चैनल को तुरंट subscribe कर लें क्योंकि share market में investing के सारे formula सारे गुण मैं आपको यहाँ पर सिखाने वाला हूँ आने वाली videos में हम बात करेंगे share market में trade करते समय कैसे हम यह decide करते हैं कि इस company का share अच्छा है या बुरा इस company का share का जो price अभी चल रहा है वो खरीदने के लिए ठीक है या नहीं अभी buy करना है या नहीं करना यह सारी बाते हम सीखेंगे और समझेंगे और बहुत सारी technical चीज रहा है